Hello Friends, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अपने घर के अंदर सिंगल फेस वायरिंग किस तरह से की जाती है। इस वायरिंग के लिए हमारे पास है 50 एम्पियर की टू पोल की MCB, 63 एम्पियर की टू पोल की RCCB और 20 एम्पियर का सिंगल पोल MCB। इसके अलावा हमारे पास Switch, जंक्शन बॉक्स, पाइप के छोटे छोटे टुकड़े और बल्ब है, जिससे हम आपको हर एक चीज़ प्रैक्टिकली करके समझाने वाले हैं। तो चलिए वायरिंग शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले कुछ बातें हैं जो आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी है। ये मैंने जो 50 एम्पियर का टू पोल MCB लिया है, ये आप अपने घर के लोड के हिसाब से कम एम्पियर का भी यूज़ कर सकते हैं। 32 एम्पियर या फिर 16 एम्पियर का भी यूज़ कर सकते हैं आप। House wiring में ये MCB लगाना बेहद ज़रूरी होता है शॉर्ट सर्किट से बचने के लिए, क्योंकि शॉर्ट सर्किट होने पर आपका RCCB ट्रिप नहीं होगा, बल्कि यही MCB ट्रिप होता है। उसके बाद हमारे पास है 63 एम्पियर का RCCB जो लीकेज करंट पर वर्क करता है और किसी को भी शॉक लगने पर फौरन ट्रिप हो जाता है। इसमें आपको दो तरह का एम्पियर लिखा हुआ देखने को मिलता है, एक तो है 63 एम्पियर और दूसरा छोटे वर्ड में यहाँ पर लिखा हुआ है 30 मिली एम्पियर। ये 30 मिली एम्पियर क्या है? दरअसल 30 मिली एम्पियर लीकेज करंट के लिए होता है, जो हल्का सा अनबैलेंस होने पर या फिर लीकेज होने पर भी ट्रिप हो जाता है। उसके बाद ये 20 एम्पियर का सिंगल पोल MCB जो सर्किट डिस्ट्रीब्यूशन के लिए होता है। चलिए अब वायरिंग शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने वायर का एक छोटा सा टुकड़ा लिया है और इसे हम डालेंगे MCB के ये ऊपर साइड में। ऊपर डालने के बाद अब इस वायर के दूसरे एंड को हम डालेंगे RCCB के नीचे साइड में। नीचे साइड में यहाँ पर एक N लिखा हुआ है और दूसरा यहाँ पर कुछ नहीं लिखा हुआ है। जहाँ N लिखा हुआ है वहाँ पर हमें न्यूट्रल ही डालना है और दूसरे पोल में फेस डालना है। चूँकि ये मेरा वायर फेस के लिए है तो हम इसको फेस के साइड में ही डालेंगे। ये हमने वायर का एक और छोटा पीस लिया है, ये वायर न्यूट्रल के लिए है और इसे हम डालेंगे MCB के दूसरे पोल में ऊपर साइड में। देखिए यहाँ पर। अब इस वायर के दूसरे एंड को डालेंगे हम RCCB के नीचे साइड में, जहाँ पर N लिखा हुआ है। ये N जो लिखा हुआ है ये न्यूट्रल के लिए ही है, तो यहाँ पर हम न्यूट्रल ही डालेंगे। ये हमने डाल दिया है और अब हम वायर का एक और छोटा पीस लेंगे और उसे हम डालेंगे RCCB के ऊपर साइड में, जो फेस का साइड है। यहाँ पर देखिए, हम यहाँ पर इसे टाइट कर देते हैं। और अब इस वायर के दूसरे एंड को हम डालेंगे सिंगल पोल MCB के नीचे साइड में, यहाँ पर। ये मैंने डाल दिया है और अब हम लेते हैं जंक्शन बॉक्स और इसके चारों साइड में डाल देते हैं पाइप।
अब उस पाइप के एक एंड को हम डाल देते हैं Switch के बॉक्स में और उसके बाद हम लेंगे वायर का एक छोटा सा टुकड़ा जो न्यूट्रल के लिए है और इसे हम डालेंगे Rccb के ऊपर साइड में जहां पर हमने न्यूट्रल का पॉइंट छोड़ दिया था। और इसे डालने के बाद हम वायर का एक और छोटा पीस लेंगे और इसे हम डालेंगे सिंगल पोल MCB के ऊपर में जहां पर हमने जगह खाली छोड़ दिया था। देखिए यहाँ पर। अब ये न्यूट्रल और फेस मिलाकर हमारा एक सर्किट तैयार हो गया है और इस सर्किट को कंप्लीट करने के लिए यहाँ पर हम एक ग्रीन वायर लेंगे। ग्रीन वायर अर्थ का वायर है और ये मैंने सिर्फ एग्जाम्पल के लिए लिया है। इसका यूज़ लाइट में नहीं बल्कि फ़ैन और एसी वगैरह में किया जाता है। और अब इन तीनों वायर को हम डाल देते हैं इस पाइप में। तीनों वायर जंक्शन में खींचने के बाद हम दो वायर को यहीं पर छोड़ देंगे। House wiring में न्यूट्रल और अर्थ को ऊपर जंक्शन तक ही छोड़ दिया जाता है और यहीं से ये लूपिंग होकर चलता रहता है। और दूसरा जो हमारा फेस का वायर है उसे हम खींच लेते हैं Switch की तरफ। उसके बाद यहाँ पर हम पहले Switch का connection देख लेते हैं, बाद में आगे की वायरिंग करेंगे। देखिए ये Switch टू वे Switch है जो वन वे और टू वे दोनों के लिए यूज़ किया जाता है। देखिए इस टू वे Switch को हम वन वे के लिए कैसे यूज़ करते हैं इसको थोड़ा सा आपको समझा देते हैं। यहाँ पर ऊपर में कॉमन का पॉइंट है, उसके बाद नीचे में यहाँ पर एल वन है और एल टू है। ये हो गया एक Switch. अब दूसरे Switch में नीचे में कॉमन है और ऊपर में एल वन है और एल टू है। ये हो गया दूसरा Switch. और तीसरे Switch में है यहाँ पर ऊपर कॉमन है और नीचे में एल वन और एल टू है। तो यहाँ पर हम सभी एल वन को लूपिंग करेंगे। ये मेरे पास वायर के दो छोटे छोटे टुकड़े हैं और इसके साथ में हम डालेंगे पावर का वायर जो मेरा Switch में आया हुआ है। तो चलिए हम सभी एल वन को जल्दी से लूपिंग कर लेते हैं। देखिए मैंने यहाँ पर सभी एल वन को लूपिंग कर दिया है और इसके साथ में हमने डाल दिया है मेन पावर का वायर जो Switch में आ रहा था। अगर आपके पास वन वे Switch है तो भी आपको सभी एल वन को लूपिंग करना ही होगा पावर के वायर के साथ में ही। फर्क सिर्फ इतना है कि टू वे Switch में तीन टर्मिनल होता है और वन वे Switch में दो टर्मिनल होता है। चलिए ये तो हो गया Switch का connection. और अब हम ले लेते हैं बल्ब का वायर। बल्ब के वायर को हम डालेंगे इस पाइप में ही और जंक्शन की तरफ खींचेंगे। देखिए बल्ब के न्यूट्रल का वायर मैंने छोटा डाला है जो जंक्शन तक ही रहेगा और फेस का वायर लंबा डाला है जो नीचे Switch में आएगा। तो चलिए हम इसे नीचे Switch में खींच लेते हैं। नीचे Switch में खींचने के बाद इस बल्ब के वायर को डालेंगे हम कॉमन में। देखिए Switch में यहाँ पर लिखा हुआ है कॉमन, तो हम इस कॉमन में ही इस वायर को डाल देते हैं।
Switch में वायर डालने के बाद अब हम जंक्शन में दोनों न्यूट्रल वायर को ज्वाइंट करेंगे। यहाँ पर मैं टेम्प्रोरी ज्वाइंट कर रहा हूँ, लेकिन अगर आप परमानेंट ज्वाइंट कर रहे हैं तो वायर कनेक्टर का ही यूज़ करें। ये मैंने इसे ज्वाइंट कर दिया है और अब हम मेन connection करेंगे। ये मेरे पास मेन पावर का वायर है जिसमें फेस को हम फेस के सामने डालेंगे, देखिए यहाँ पर, और उसके बाद हम न्यूट्रल को न्यूट्रल के सामने ही डाल देते हैं। देखिए वायरिंग हमारा कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर ये मेन पावर है, फेस और न्यूट्रल। MCB के ऊपर से न्यूट्रल निकल करके RCB के नीचे में न्यूट्रल के जगह में जाएगा, जहाँ पर एन लिखा हुआ है, और उसके बाद फेस वाला वायर फेस की जगह में जाएगा। उसके बाद RCCB के ऊपर से फेस का वायर नीचे MCB में आएगा और MCB से ऊपर से ये वायर डायरेक्ट जाएगा Switch में, और Switch से ये वायर जाएगा सीधा बल्ब में, और हमारा न्यूट्रल RCCB से सीधा जंक्शन बॉक्स में जाएगा, जहां से ये न्यूट्रल लूपिंग करके और भी कई जगह में जा सकता है। मान लो ऊपर से हमारा ये फ़ैन का वायर आ रहा है तो उसका न्यूट्रल और अर्थ भी इसी जंक्शन में ज्वाइंट होगा और फ़ैन के फेस का वायर नीचे Switch में चला जाएगा। तो चलिए हम इसका पावर ऑन करके टेस्ट कर लेते हैं। मैंने मेन पावर ऑन कर दिया है और यहाँ पर सभी ब्रेकर भी ऑन हैं। तो अब हम Switch को ऑन कर लेते हैं। देखिए बिल्कुल परफेक्टली वर्क कर रहा है। यहाँ पर ये दोनों Switch खाली है, इसमें ऊपर से आने वाले फ़ैन के वायर को भी आप डाल सकते हैं किसी एक Switch में। इसके अलावा अगर आपके मन में कोई डाउट है, कहीं कुछ बाकी रह गया तो नीचे कमेंट करके हमसे पूछें। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।